नमस्कार, मैं डॉक्टर सुधा रानी वर्मा। आज हम बात करेंगे एलोवेरा के विषय में। एलोवेरा को हर बच्चा, व्यक्ति सब जानते हैं, लेकिन एलोवेरा का प्रयोग कब और कैसे और किस समय करना चाहिए और किसे नहीं करना चाहिए, इसकी जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एलोवेरा हमारे शरीर में बाहरी रूप से तो काम करता ही है और आंतरिक रूप से भी हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा लाभदायक है। एलोवेरा में कुदरती गुणों का खजाना भरा हुआ है। एलोवेरा की 400 से भी ज़्यादा प्रजातियां हैं, लेकिन एलोवेरा में एलोडेंसिस मिलर पौधा ही ऐसा है जो औषधीय गुणों से भरपूर है और जो मनुष्य के लिए सबसे ज़्यादा लाभदायक है। आज मार्केट में एलोवेरा के बहुत सारे प्रोडक्ट देखने के लिए मिलते हैं। aloe vera cream है, बॉडी लोशन है, फेस वॉश है, एलोवेरा का शैम्पू है और एलोवेरा पीने के लिए जूस भी बहुत तरह तरह के अलग अलग कंपनियों के मार्केट में अवेलेबल हैं। मैं चूँकि नेचुरोपैथ हूँ तो मैं ये चाहूँगी कि आप जो है एलोवेरा का यूज़ अगर फ्रेश रूप में करते हैं तो वो ही सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। और आज अधिकतर लोग अपने घर में एलोवेरा लगा करके रखते हैं। गमले में भी आप एलोवेरा को लगा सकते हैं, दो चार गमलों में लगा लीजिए अगर उसका आपको ज़्यादा यूज़ करना है तो दो चार गमलों में आप एलोवेरा का पौधा लगा लीजिए और समय समय पर उसको यूज़ करते रहिए। एलोवेरा का यूज़ करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आगे की बात हम करते हैं, इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो अब बात करते हैं कि एलोवेरा का यूज़ करने से पहले हमें किन किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। कोशिश करें कि जब आप एलोवेरा यूज़ करें तो वो ताज़ा ही लें, चाहे आप उसका बाहरी यूज़ करना हो और चाहे आप उसको पीने के काम में ले रहे हों। जो भी आप एलोवेरा यूज़ करें वो कम से कम दो तीन साल पुराना होना चाहिए, क्योंकि जब एलोवेरा दो तीन साल पुराना हो जाता है तो उसमें विटामिन, मिनरल्स, अमीनो एसिड्स और एंजाइम्स भरपूर मात्रा में होते हैं। और इसके अलावा जो उसमें जेल वाला पार्ट होता है वो भी अच्छी मात्रा में होता है। एलोवेरा का पत्ता गूदेदार और मांसल होना चाहिए, क्योंकि जो गूदेदार और मांसल होता है क्योंकि उसमें जेल अच्छी मात्रा में मिलता है। और एलोवेरा को यूज़ करने से पहले हमें उसे दो तीन घंटे पहले कम से कम काट के रख लेना चाहिए, क्योंकि एलोवेरा में जब हम उसको काटते हैं तो एक पीला पीला सा द्रव्य निकल करके आता है, तो नीचे से भी द्रव्य निकलता है और अगर जब हम उसे साइडों से काट देते हैं तो साइडों से भी पीला पीला सा एक द्रव्य निकल कर आता है। वो टॉक्सिन होते हैं, वो जहर होता है, उसको हमें अपने खाने में यूज़ नहीं करना चाहिए और ना ही लगाने में उसका यूज़ होना चाहिए। इसलिए उसे कम से कम दो तीन घंटे पहले काट करके रख लें, जिससे वो सारा जहर निकल जाए। स्किन जल जाए, कट जाए, छिल जाए या रगड़ जाए या कोई स्किन के ऊपर फोड़े फुंसी हो जाए तो हमें एलोवेरा का जेल उस पर लगा करके या तो पट्टी बांध देनी चाहिए या एलोवेरा का पत्ता काट करके जिसमें से हमने जहर निकाल दिया हो उस पत्ते को स्किन के ऊपर इस तरह से रगड़ के इस्तेमाल कर सकते हैं। स्किन पर एलोवेरा जेल लगाने से स्किन की हर तरह की प्रॉब्लम्स ठीक हो जाती हैं। जब शरीर को आंतरिक रूप से ठीक करना हो और हमें एलोवेरा का इस्तेमाल करना हो तो हमें एलोवेरा का जेल निकाल कर उसको छोटे-छोटे टुकड़े करके उसको खाना चाहिए और ऊपर से एक कप ताज़ा पानी पीना चाहिए। इसके अलावा अगर आप एलोवेरा जूस का इस्तेमाल करते हैं तो एलोवेरा जूस में 20 एम एल जूस आपको पीना चाहिए और उस 20 एम एल जूस में 20 एम एल ही पानी मिला लें और तब उसका इस्तेमाल आप करें, तब उसको धीरे-धीरे एक-एक घूंट करके पीते रहें। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए जब एलोवेरा जेल आप खाएं या एलोवेरा जूस आप पिएं तो उस वक्त रूटीन में हमें पानी की इनटेक को बढ़ा देना चाहिए। खाना भी हल्का खाना चाहिए और ज़्यादा तला भुना गरिष्ठ भोजन नहीं करना चाहिए। ज़्यादा पानी पीना चाहिए। ज़्यादा पानी पीने से, सादा खाना खाने से हमारे शरीर से टॉक्सिन्स ज़्यादा मात्रा में बाहर निकलने लगते हैं। ये तो बात थी कि एलोवेरा कब और कैसे प्रयोग करना चाहिए, और अब बात करते हैं कि एलोवेरा का प्रयोग किसे कब नहीं करना चाहिए। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि 14 साल की उम्र से पहले एलोवेरा का सेवन किसी भी रूप में नहीं करना चाहिए। आफ्टर डिलीवरी एलोवेरा का जूस या पल्प का इस्तेमाल, उसका सेवन नहीं करना चाहिए। जब बच्चा माँ का दूध पीता हो तो उस वक्त भी हमें एलोवेरा का सेवन नहीं करना चाहिए। फीमेल्स में मासिक धर्म के दौरान एलोवेरा का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि ये ब्लड के फ्लो को बढ़ाता है। एलोवेरा का प्रयोग सीमित मात्रा में करना चाहिए। ये सोच करके कि जल्दी ही इसका फ़ायदा हो जाएगा तो हमें उसका ज़्यादा जेल या ज़्यादा जूस नहीं पीना चाहिए, क्योंकि उसके ज़्यादा प्रयोग करने से पेट में मरोड़ या किसी टाइप की दिक्कतें हो सकती हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको मेरी जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी जानकारी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्कार, धन्यवाद।